दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। इसके पहले मैंने आपको जो वीडियो बताया था उसमें मैंने बताया था कि भारतीय स्टेट बैंक में यदि आपका खाता है तो उस खाते को आप एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में, एक शाखा से दूसरे शाखा में अगर लेके जाना चाहते हैं, ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, चाहे एक शहर से दूसरे शहर हो, चाहे उसी शहर में हो, तो वो ऑनलाइन जा कर के कैसे करेंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने बैंक के खाते में इंटरनेट की सुविधा कैसे शुरू कर सकते हैं, वह भी बिना बैंक गए। आपको बैंक जाने की आवश्यकता नहीं। यदि आपके पास पासबुक है और आपका एटीएम कार्ड है और फ़ोन नंबर आपका बैंक के साथ जुड़ा हुआ है तो आप अपने बैंक में खुद ही घर बैठे इंटरनेट की सुविधा शुरू कर सकते हैं। आइए अगले क्लोज साइड में मैं आपको दिखाता हूं कि यह सुविधा कैसे शुरू कर सकते हैं।
सबसे पहले आपको करना क्या है, आप गूगल क्रोम में www.onlinesbi.com type करें। टाइप करने के बाद जो पहला पेज खुल करके आएगा वो पेज कुछ इस प्रकार का होगा। इसमें देखिए दो विकल्प आता है, बाईं ओर और दाहिनी ओर। बाईं ओर का जो विकल्प आ रहा है, इस विकल्प में आप देखिए यहाँ लिखा हुआ है पर्सनल बैंकिंग, और ये जो दूसरा विकल्प है ये है कॉरपोरेट बैंकिंग। कॉरपोरेट बैंकिंग में आपको नहीं जाना है। कॉरपोरेट बैंकिंग उनके लिए है जो लोग किसी कंपनी वगैरह के मालिक हैं उनके लिए। तो आपको पर्सनल बैंकिंग में जाना है। पर्सनल बैंकिंग में जाने के बाद ये जो विकल्प आता है लॉगिन, लॉगिन विकल्प के ठीक नीचे देखिए यहाँ न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आपको जो अगला विंडो मिलेगा वह विंडो कुछ इस तरह का होगा। इसमें इस तरह से भी आप आ सकते हैं कि सीधा वेब पेज में जाएं और यहाँ कंटिन्यू टू लॉगिन जो विकल्प है यहाँ आप क्लिक करें। यहाँ क्लिक करने के बाद फिर से वही विकल्प आ जाएगा जिस पर आप पहले गए थे। अब देखिए यहाँ जब न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन में आप यहाँ क्लिक करते हैं, दोनों तरीके से आप आ सकते हैं, तो आपको जो अगला विंडो खुल के आएगा उसमें देखिए कई विकल्प मिलेंगे। जैसे यहाँ देखिए लिखा हुआ है अकाउंट नंबर, ये आपके पासबुक में लिखा होता है। अकाउंट नंबर के नीचे लिखा हुआ है सी I F number, ये देखिए सी I F number आपको इसमें भरना है। कस्टमर आइडेंटिफिकेशन नंबर ये आपके अकाउंट नंबर के ठीक ऊपर लिखा रहता है या फिर उसके नीचे लिखा रहेगा, अपने पासबुक में जांच लें। उसके बाद आपका रहता है इसमें ब्रांच कोड, ब्रांच मतलब जिस ब्रांच में आपका खाता है वो ब्रांच का कोड डालना है। जैसे आप देखिएगा आपके ब्रांच का कोड लिखा रहेगा, एट द रेट ईमेल जैसे उसका रहता है उसी के साथ रहेगा। तो ब्रांच कोड आप यहाँ डालने के बाद, जैसे मान लीजिए यहाँ कोई अंक डालें zero one eight two three zero one nine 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 जो भी है, और उसके बाद आपको गेट ब्रांच नेम पे क्लिक करना है। इस ब्रांच नेम पर क्लिक करने के बाद आपका ब्रांच आ जाएगा। इसके बाद आपको कंट्री डालना है। मान लीजिए आप भारत के बाहर के देश में हैं तो वहाँ कंट्री डालें, भारत में है तो भी आपको भारत डालना पड़ेगा, इंडिया डालना पड़ेगा। यहाँ एक चीज़ ध्यान देने की बात है कि आपका मोबाइल नंबर यदि रजिस्टर्ड है आपके खाते के साथ तभी आप ये सुविधा ले पाएंगे, और इसके लिए यहाँ आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा जिस पर बाद में ओटीपी जाता है। फिर अगला है यहाँ फैसिलिटीज़ रिक्वायर्ड। यहाँ दो तरह की फैसिलिटीज़ अर्थात सुविधाएं हैं। एक तो होता है सिलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट, देखिए यहाँ लिखा हुआ है, अर्थात क्या ट्रांजैक्शन करना है, फुल ट्रांजैक्शन राइट या व्यूइंग राइट। अगर आप पूरा उसमें करना चाहते हैं लेन देन तो वो कर सकते हैं, और सिर्फ देखने का अधिकार लेना चाहते हैं तो वो लें, और वो लेने के बाद फिर आप ये देखिए इमेज दिखा रहा है, ये इमेज आपको इस कैप्चा में डालना है, और डालने के बाद ये सबमिट बटन दिखा रहा है, ये सबमिट बटन आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर अगला विंडो खुलेगा। अगले विंडो में आपका ये ब्रांच का लोकेशन रहेगा और ब्रांच का नाम आ जाता है, ब्रांच कोड आ जाता है, ये सबमिट करना है। ये सबमिट करने के बाद फिर हम अगले चरण में बढ़ेंगे। अब जैसे ही आप सारा विवरण देंगे आपके अकाउंट में घुस जाएंगे। अकाउंट में घुसने के बाद फिर आपका जो डेबिट कार्ड है उससे कंफर्म करने के लिए कहेगा। अब देखिए यहाँ जो लाल निशान में आप देख रहे हैं ये, ये कार्ड नंबर आपका रहता है, जो भी आपका बैंक का कार्ड है, और उसके बाद उसमें आपका नाम रहेगा, नाम के बाद कार्ड टाइप है। ये अगर है तो ये जो बॉक्स देख रहे हैं आप, गोला देख रहे हैं, यहाँ आपको टिक करना है, और यहाँ जैसे ही आप टिक करेंगे इस पे वो सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट होने के बाद फिर आपको ये कंफर्म बटन दबा देना है। जैसे ही आप कंफर्म बटन दबाएंगे एक आपको आएगा merchant online dot com says, ये लिखा हुआ है, देखिए please select an active card for verification. ये ओके करेंगे। ओके करने के बाद कंफर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद बस आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आ जाएगा। इसके बाद देखिए ये ओटीपी जैसा मैंने बताया है कि ओटीपी आएगा, फिर create user ID and password, वो विकल्प देगा आपको कि एक यूज़र आईडी अपने पसंद का रख लीजिए और अपना पासवर्ड रख लीजिए। वो ओटीपी जो आएगा उसको डाल करके फिर आपको अगले स्क्रीन में जाना है। यूज़र आईडी पासवर्ड जब आप तैयार कर लेंगे फिर उसमें आपको अपना प्रोफाइल पासवर्ड तैयार करना पड़ता है। प्रोफाइल पासवर्ड मतलब किसी प्रकार का कोई नया लेन देन शुरू करने जाएंगे तो बैंक आपका प्रोफाइल पासवर्ड पूछता है। तो प्रोफाइल पासवर्ड में देखिए इंटर प्रोफाइल पासवर्ड, ये तगड़ा पासवर्ड बनाइए।
उसके बाद उसको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद एक हिंट क्वेश्चन ये मांगता है। हिंट क्वेश्चन का मतलब है कि अगर कभी भूल जाएं तो एक क्वेश्चन इसमें से देखिए विकल्प रहता है, यहाँ ये विकल्प है, इसमें से आप चुन लीजिए और उसका जवाब भी यहाँ भर दीजिए। जब भर लेंगे तो उसके बाद फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आता है, यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ भरिए और प्लेस ऑफ बर्थ भरिए। ये सारा चीज़ भरने के बाद यहाँ सबमिट का ऑप्शन आता है और जैसे ही आप सबमिट कर देंगे, ये देखिए यहाँ हमने सबमिट का बटन दबाया। दबाने के बाद फिर जो अगला मैसेज आता है आपको, ये कहता है successfully registered for internet banking. बस इसके बाद ये क्लोज बटन दबाएं और आपका इंटरनेट बैंकिंग के लिए पंजीकरण हो गया है। अब आप बैंकिंग की सुविधा उसमें उपभोग कर सकते हैं।
आशा है यह विवरण आपको पसंद आया होगा। आने वाले समय में मैं अन्य बैंकों की भी जानकारी इसी प्रकार आपको दूंगा। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। और हाँ, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और ये बेल बजा दें, लाल घंटी है इसको दबा दें, ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं डालूं उसकी सूचना आपको तत्काल मिल जाए।